हमने कभी भी न किसी का धर्म देखा है न किसी का धर्म पूशा है साथियों कॉंग्रेस की सोच है कि देश की सरकारे जितना बजेट बनाती है उसका 15 पतिशत सिर्फ और सिरफ माइनोरिटी पर खर्चो धर्म के आधार पर बजेट का भी बटवारा धर्म के आधार पर इन्होंने देश को बाटा साथियों आज मोदी गरीब को मुक्त राशन दे रहा है आज मोदी गरीब को पक्के घर दे रहा है बिजली कनेक्शन हर गर जल उजवना का गैस कनेक्शन दे रहा है हमने कभी भी न किसी का धर्म देखा है न किसी का धर्म पूशा है योजना सब के लिए बनाई जाती है सब को योजनाओं का लाब दिया जाता है लेकिन कॉंग्रेस की नियत रही है इसका बहुत बड़ा खुलासा आज मैं 140 करोड देश वाश्यों के सामने करना चाहता और भगवान राम की ये धर्ती है एक प्रकार से तो मुझे लगता है कि गंबीर विशय यहाँ पर उठाना ज्यादा अच्छा होगा साथियों कॉंग्रेस की सोच है कि देश की सरकारे जितना बजेट बनाती है उसका 15 पतिशत सिर्फ और सिरफ माइनोरिटी पर खर्च हो यानि धर्म के आधार पर बजट का भी बटवारा धर्म के आधार पर इन्होंने देश को बाटा और आज भी वो धर्म के आधार पर भाती भाती के बटवारे करने में लगे हुए कई साल पहले कॉंग्रेस ने धर्म के आधार पर बजट के आवटरन को हरी जंडी दिखा दी थी जय स्री राम भारत माता की भारत माता की आप कल्पना कर सकते हैं कि बजट का इस प्रकार से टुकड़े करना ये कितना खतरनाक विचार है और आप जानते हैं कॉंग्रेस के लिए माइनॉरिटी सिर्फ एक ही है उसका अपना प्रिय वोट बेंक मुझे आद है उस समय मैं CM था और जब ये बात कॉंग्रेस ने उठाई थी तो मैंने उसका मुख्यमंत्री रहते हुए पूर जोर विरोत किया था कॉंग्रेस उस समय चाहती थी कि देश के सारे बजेट का पंदरा प्रतिशाद सिर्ब मुसल्मानों पर खर्च हो तब भाजपा के जबरदस विरोत के बाद ये कामन्याब नहीं हो पाई थे लेकिन अब ये सारे पुराने एजंडे की उसको लागू करने पर तुले हुए है बाबा साब आम्बेड कर धर्म के आधार पर आरक्षन के खिलाब थे लेकिन कॉंग्रेस कह रही है कि में है लेकिन कॉंग्रेस और इंडिया गाडी वाले कान खोल करके सुन ले मोदी धर्म के आधार पर न बजेट बाटने देगा और नही धर्म के आधार पर आरक्षन देगा वंचीतों का जो अधिकार है वंचीतों का जो अधिकार है मोदी उसका चोकिदार है भाई और बहनों हम तो छत्रपती सिवाज की सिवाजी महाराज की पेरणा से काम करने वाले लोग है ये चुनाव सिर्फ MP चुनने का नहीं है बलकि PM चुनने का है ऐसा PM जो ताकतवर भारत बनाने के लिए कड़े और बड़े फैसले ले सके आप देखिए कोरोना का इतना बड़ा संकटका लाया भारत देश का डट कर मुकाबला किया कोरोना को हराया इसमें आरो के विभाग में अमारी बहन भारती पवार जी जो इस विभाग को देखती थी उनका शान्त और सेवा भाव बहुत काम आया आज कोरोना के विरूत भारत की लड़ाई की प्रसंसा पूरी दुनिया कर रही है भारती जी के प्रयासों से यहां नासिक जिले के गाओं में करीब छेसो आयुश्मान आरों के मंदिर बने हैं यहां दरजनों जनवसदी केंद्र फुले हैं इन केंद्रों पर 80% डिसकाउंट पर दवाएं दी जा रही है इतना ही नहीं नासिकी दो लाग से अधीक गर्बवती महलाओं के खाते में 66,000 रुपिया भेजा गया है सिकल सेल एनिमिया से मुक्ती हो या फिर बच्चों का टीका करां सरकार ने गरीब कल्यार का प्रयास पूरी इमानदारी से किया है जाथियों आपके स्वास्त को लेकर अब तो मोदी ने एक और बड़ी गारंटी दी है अम महराष्टा के सभी परिवारों के सत्तर साल से उपर के जो भुजुर्ग है उनको पांच लाख रुपिये तक का मुक्त इलाज के मोदी की जिम्मेवारी रहेगे झाल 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 करें य थी करें शत्ौ बत्स रहे थी झाल